नमश्कार दोस्तों मैं हूँ जिगनिश परमार और आप सबका स्वागत करता हूँ मेरी इस चैनल निवेश क्यान में दोस्तों आज इस वीडियो में हम जानकारी लेने वाला है निप्पॉन इंडिया म्यूच्वल फंड्स के द्वारा लांच किये अपने नए एनफो निप्पॉन इंडिया निफ्टी फार्मा एटियाफ के बारे में ये एनफो ओपन होने वाला है 21 जून 2021 को और क्लोज होने वाला है 28 जून 2021 को ये स्कीम री ओपन होने वाली है कंटिनियोस पर्चेस के लिए जुलाई 12 जून 2021 को हमेशा की तरह मैं आपको बताऊँगा कि इस वीडियो की जानकारी अच्छे से समझने के लिए ये आपको इस वीडियो को अंत तक देखना बहुत जरूरी है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाय डाय करें कमेंट करें शेयर करें और अभी तक आपने इस चीनट को सब्सक्राइब नहीं किया है है वो stock market में एक normal stocks की तरह trade होता है वल्लब कि जिस तरह से हम कोई भी stocks कोई भी company के share को खरीदते हैं बेचते हैं बिल्कुल इसी तरह से आप ETF प्रकार के fund को भी खरीदिया बेच सकते हैं और ETF प्रकार के fund में investment करने के लिए आपके आपके पास teammate account होना compulsory है इस वीडियो को पूरा देखने के बाद अगर आपको इस NFO में investment करने की इच्छा हो और आपके पास teammate account नहीं है तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है आप angel broking में अपना free mutual fund और डिमेट account ओपन कर सकते हैं और वो भी बिल्कुल आसान तरीके से तो इसकी link description और comment box में दी गई है वहां से आप अपना angel broking में account open कर सकते हैं तो चलिए आगे बढ़ते हैं अपने NFO Nippon India Nifty Pharma ETF के बारे में दोस्तों जिस तरह से हमारे आसपास अलग-अलग प्रकार की बीमारिया फैल रही हैं एक बीमारी जाती है तो तुरन दूसरी बीमारी आ जाती है और ये पिछले कई साल से ऐसे ही चलता आ रहा है और इसी प्रकार की परिस्षितियों में हमेशा pharmaceutical sector इ आती रहती है और उससे लड़ने के लिए हमारा pharmaceutical sector कड़ी मेनत कर रहा है तो इसलिए pharmaceutical sector में हमेशा growth रहता है और आगे भी इसी तरह का growth इसमें बने रहने की पूरी संभावना है तो हमारा ये जो NFO है वो investment करने वाला है Nifty Pharma Total Return Index के stocks में तो इसलिए हमें सबसे पहले जानकार लेनी है Nifty Pharma Total Return Index के बारे में तो दोस्तो Nifty Pharma Total Return Index NSC यानि कि नेश्टर स्टॉक एक्सेज में लिस्टेड फार्मासूटिकल सेक्टर की टॉप 10 कंपनी के free float market capitalization से बना हुआ है इसका simple मतलब ये है इस इंडेक्स में फार्मासूटिकल सेक्टर की टॉप 10 कंपनीया शामिल ह जोस्तो एक बात यहां पर मैं आपको clear करना चाहूँगा कि फार्मासूटिकल सेक्टर मतलब सिर्फ दवाई बनाने वाले कंपनी नहीं होता है लेकिन medical सेक्टर में जो भी चीज़े use होती है वो सारी चीजों का फार्मासूटिकल सेक्टर में include होता है जैसे की syringe, ivy set, injection, bed, दवाई की bottle इस प्रकार की सारी जो भी चीज़े फार्मासूटिकल सेक्टर में use होती है वो सब को फार्मासूटिकल सेक्टर में include किया गया है लेकिन वो बात अलग है कि इसमें जो top 10 की companies होती है उसमें अल्मूस सारी कंपनिया दवाई बनाने वाली कंपनी ही है अब हम दे इसमें उनके weightage और पिछले एक साल के return के बारे में तो इसमें सबसे पहली है संफार्मासूटिकल इंडस्ट्री इसका weightage है 20.34% और इसका पिछले एक साल का return है 68.7% उसी तरह से second है Dr. Redis Laboratory इसका weightage है 18.17% और एक साल का return है 26.7% तीसरा है Divis Laboratories उसका weightage है इंडेक्स में 15.07% और पिछले एक साल का return है 81.67% उसी तरह से Cipla, Lupin, Aurobindo Pharmaceutical, Biocon, Cadillac Healthcare, Torrent Pharmaceuticals and Alchem Laboratories ये सभी companies के index में weightage और पिछले एक साल के return यहाँ पर दिखाया है अब हमें देखना है इस index के return के बारे में तो इस index का price और total return इंडेक्स के comparison करेंगे इसमें QTD, YTD, 1 साल, 5 साल और since inception का return यहाँ पर दिखाया है तो यहाँ पर हम इस table में दिखें QTD है 14.5% total return भी same है YTD 8.79 जबकि total return 9.08 इस तरह से 1 साल, 5 साल और since inception में 13.81 price return में और total return में 14.85% return इस index ने दिया है अब बात करेंगे इस index के statistics के बारे में जिसमें standard deviation है एक साल का, 5 साल का और since inception बीटा value है Nifty 50 की और correlation है Nifty 50 के साथ इसके fundamentals की बात करें तो इसका price to earn ratio है 35.92, price to book ratio है 5.78 and dividend yield है 0.42% तो यह बात हो गई index के return, statistics and fundamentals के बारे में अब हम यहाँ पर एक graph के जरीए एक comparison करेंगे Nifty Pharma Index की Nifty के बाकी के अलग indices के साथ तो यहाँ पर इस graph को ध्यान से देखिए इसमें आपको Nifty Pharma, Nifty Auto, Nifty Bank, Nifty Consumer, Nifty Energy, Nifty FMCG, Nifty Financial, Nifty Healthcare, Nifty IT, Nifty Media, Nifty Metal, Nifty Oil and Gas, Nifty PSU Banks, Nifty Private Bank, Nifty Realty इस सभी sector indices performance का comparison दिखाया है तो दोस्तो यह थी पूरी जानकारी Nifty Pharma Total Return Index के बारे में कि जहाँ पर हमारा NFO investment करने वाला है तो दोस्तो अब पात करते हैं हम अमारे NFO की इसका नाम है Nippon India Nifty Pharma ETF हम शुरू करेंगे asset allocation से तो यहाँ पर 95 से लेके 100% तक investment होने वाला है Nifty Pharma Total Return Index में और 0 से लेके 5% तक का investment NET और Money Market instruments में हो सकता है Benchmark है Nifty Pharma Total Return Index इसकी जानकारी हमने अच्छे से पहले लिए है यहाँ पर direct और regular दोनों ही प्रकर के plan investment के लिए available है options की बात करें तो growth और dividend and dividend में भी dividend reinvestment and dividend payment दोनों ही प्रकर के options available है minimum purchase amount है during NFO 1000 रुपे और 1 रुपे के multiples में और उसके बाद exchange में minimum एक unit आप खरी दिया बेच सकते है इसकी phase value रहेगी 10 रुपे या तो फिर equal to 1 by 1000 value of Nifty Pharma ETF fund manager है Mr. Mehul Dama जो करीब 38 साल के है BCOM CA उनका qualification है load structure में entry और exit तोनों ही प्रकार के load दिल है यह ETF प्रकार के scheme है तो इसका expense ratio 1% से कम रहेगा riskometer की बात करें तो इस scheme का risk है very high क्योंकि यह fund एक sector प्रकार का fund है और sector प्रकार के fund हमेशा थोड़ रिस्की होते हैं दोस्तो यह थी पूरी जानकारी Nippon India Nifty Pharma ETF fund के बारे में कुछ summarize करें तो यह NFO open होने वाला है 21 June 2021 को और close होने वाला है 28 June 2021 को और यह scheme reopen होने वाली है 12 July 2021 को इस scheme गे 95% से लेके 100% अग investment होने वाला है Nifty Pharma Total Return Index में यह index बना है pharmaceutical sector की top 10 companies के free float market capitalization से जिसके नाम, weightage और एक साल के return इसके बारे में पूरी जानकारी हमें आगे ली है minimum 1000 रुपे से आप इस fund के अंदर investment शुरू कर सकते हैं इसके लिए आपको कमपल सरी demit account की जरुवत पड़ेगी और angel broking में अगर आप demit account ओपन करना चाहते हैं तो इसके link comment section में और description box में दी है अगर आप direct fund वाली investor है तो आपके लिए भी यह plan available है यह एक ETF है तो इसके लिए इसमें entry और exit दोलों ही प्रकार के load निल है और इसका expense ratio भी 1% से कम होगा तो दोस्तो यह थी सारी जानकारी Nippon India Nifty Pharma ETF Fund मैं आशा करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा इसमें दी गई जानकारी आपको कैसी लगी आप comment section में जरूर बताएं अगर अभी तक आपने इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो जल से सब्सकाइब करें तो मैं जी ग्रिश परमार अब आपसे विदा लेता हूँ मिलते अगले वीडियो में एक ऐसी महत्वन जानकारी के साथ चैहिन चैवारत